सारी प्रॉब्लम यहां से शुरू हो रही है। अब मेरा ओपिनियन बहुत डिफरेंट है, लेकिन जब तुम आगे मेरी बात सुनोगे तो तुम रिलेट कर पाओगे। जिस दिन CA करना चालू करोगे, जिस दिन इंटर तुम्हारा नहीं निकलेगा, जिस दिन कमर टूटेगी, उस दिन समझ में आएगा कि इस वीडियो की वैल्यू क्या थी। कि एक दिमाग अगर तुम्हें बनाना है तो वो ये बनाना है, there is no concept like self study, there is just one concept which is study, और वो तुम्हारे ऊपर है कि तुम कैसे करोगे। ट्वेल्थ पास करते हुए Commerce के बच्चे का सपना होता है कि मेरे को ना भैया CA बनना है, मतलब CA final की बात कर रहा है वो कि भैया CA निकाल के छोड़ूंगा मैं तो अब, क्योंकि वो जज्बा अंदर से दिखता है। Commerce लिया ही इसलिए था कि CA करना है। तो मोटे मोटे यहां पे दो सवाल आते हैं। पहला मेरे से जो अधिकतर सवाल किया जाता है कि क्या भैया मैं CA कर सकता हूं, और दूसरा आता है भैया CA foundation के लिए कैसे पढ़ना है, और क्या ये गारंटी कर देगा CA foundation का रिजल्ट कि मैं CA final फोड़ूंगा। तो चलो यार, आज इन्हीं मुद्दों पे मैं तुमसे बात करता हूं और तुम्हें क्लियर करता हूं। ये पूरा वीडियो देखने के बाद तुम क्लियर हो जाओगे कि क्या तुम CA final निकाल पाओगे, क्योंकि जिसने ये दिमाग में बिठा लिया, it is not about CA foundation, CA inter भी छोड़ दो, मेरा विजन तो CA final का है। जो ये दिमाग में बिठा के बैठ गया वो निकाल लेगा CA अपना। तो आखिरी तक पूरा वीडियो देखना, सुनना मैं तुम्हें क्या समझाना चाहता हूं, क्योंकि अभी जहां तुम बैठे हो वो यहां पीक पॉइंट पे बैठे हो। मैं ग्राफ को यहां तक लेके जाऊंगा। अगर तुमने ये पूरा ग्राफ यहां से वहां तक नहीं समझा ना, तो फिर तुम पूछोगे कि यार भैया आपने डिटेल में तो समझाया नहीं, ये बात तो सब बताते हैं, तो आपने क्या नया बताया। तो सुनो यार, कहानी सुननी है, सुनना चालू करो। मेरा अधिकतर इंटरेक्शन जिन बच्चों से होता है ना, वो ट्वेल्थ के आसपास के बच्चे होते हैं, या तो ट्वेल्थ पास आउट कर चुके होते हैं या ट्वेल्थ पास करने वाले होते हैं। अब यहां पे अपना दिमाग समझो, तुम 17-18 साल की एज के हो, 19 साल की मैक्सिमम एज के हो, और तुम्हारा अभी कॉन्फिडेंस लेवल एकदम पीक पे है। कहां बैठे हो तुम? यहां पे बैठे हो। तुमने दिमाग में बिठा लिया है कि भैया everything is positive in life. Why? Because भैया ट्वेल्थ अच्छा जा रहा है, घर पे खाना अच्छा मिल रहा है, माँ बाप के साथ रहने को मिल रहा है, you know माहौल बहुत अच्छा है, भैया ऐसे में तो मैं CA क्लियर कर ही लूंगा। अब तुम प्रेजेंट सिनेरियो में सोच रहे हो, फ्यूचर में नहीं सोच रहे। तुम्हारा आज का पूरा सिनेरियो एकदम पॉजिटिव जा रहा है। ट्वेल्थ का रिजल्ट भैया बहुत अच्छा है, सीयूईटी में मार्क्स अच्छे आए थे, मैं तो कॉलेज को एक तरह से ना लेकर CA की पढ़ाई करना चालू करने वाला हूं, मैं बहुत फोकस्ड हूं भैया, करना है तो सिर्फ CA करना है और कुछ नहीं करना है। मैं कॉलेज कर रख दूंगा भैया, एक तरफ सेक्रीफाइस कर दूंगा। मैंने अच्छा कॉलेज क्यों नहीं उठाया? प्रोजेक्ट करने पड़ते भैया, असाइनमेंट करने पड़ते भैया, बहुत डिटेल में कॉलेज में जाके पढ़ना पड़ता। डिटेल का मतलब क्या हो गया? टाइम देना पड़ता। सीधी बात ये, तुम सुबह से 8 बजे से निकलते, शाम के 5 बजे तक तुम्हारा कॉलेज हो जाता। तो तुमने क्या बोला? नहीं भैया कॉलेज नहीं करूंगा मैं, मैं सेक्रीफाइस कर दूंगा वो लाइफ। यानी तुम अपने कॉलेज की वो 3 साल जो तुम्हें अच्छे मिल सकते थे, तुमने बोला नहीं भैया नहीं चाहिए मेरे को, तो मेरे को सिर्फ एक चीज चाहिए भैया, CA बनना है। अब आप बताओ फाउंडेशन से क्या पता चलता है? तो मैं तुम्हें बोलूंगा क्योंकि तुम्हारा अभी कॉन्फिडेंस लेवल लाइफ में सब कुछ पॉजिटिव चल रहा है, यहां पे तुम CA foundation की डिसाइड करो, that means peak, the positive point. यहां पे तुम्हें CA foundation निकाल के टू बी वेरी ऑनेस्ट कुछ पता नहीं चलेगा। अब मेरा ओपिनियन बहुत डिफरेंट है, लेकिन जब तुम आगे मेरी बात सुनोगे तो तुम रिलेट कर पाओगे।
जितना तुम्हारा टेंथ का रिजल्ट मैटर कर रहा था तुम्हारे ट्वेल्थ के रिजल्ट के लिए, उतना ही मैटर करेगा CA foundation का रिजल्ट तुम्हारा बाकी इंटर और फाइनल के लिए। यही रिलेशन बचता है हमेशा, और कोई ये तुम्हें समझाने को तैयार नहीं होता, कोई बताने को तैयार नहीं होता। सीधे बोलते CA foundation का रिजल्ट इतना अच्छा आ गया, अब तो इंटर निकल जाएगा। नहीं, ऐसा नहीं है। There is no basic relation between CA inter and CA foundation. क्यों? क्योंकि CA foundation में बेसिकली वो कोर्स तुमने पढ़ा एंड समथिंग एडिशनल थोड़ा बहुत जो तुम्हारे कंफर्ट जोन से मे बी ट्वेंटी परसेंट बाहर होगा, ज्यादा नहीं है, मे बी ट्वेंटी परसेंट बाहर होगा तुम्हारे कंफर्ट जोन से, उतना तुमने पढ़ के CA foundation निकाल लिया। एंड जनरली यहीं पे हम गलती करते हैं अपने आप को आंकने की। मुझे मालूम है तुम तीन साल का सेक्रीफाइस करने वाले हो, लेकिन काफी सारे बच्चे ऐसे भी हैं जो कॉलेज जाते जाते CA निकालने की कोशिश करते हैं। प्रैक्टिकली पॉसिबल नहीं है। अगर तुम्हें ब्लेटेंट एडवाइस चाहिए ना, तुम सोचते हो कि तुम्हारी कॉलेज लाइफ भी बहुत अच्छी चली जाए, तुम्हारे प्रोजेक्ट्स भी हो जाएं, तुम्हारे असाइनमेंट्स भी हो जाएं, टीचर भी तुम्हें बहुत प्यार कर ले कि मेरा बच्चा तो रोज आता है कॉलेज अटेंड करने के लिए, उसके बाद तुम CA भी निकाल लोगे। अब मैं ये नहीं कह रहा कि नहीं होगा, बिल्कुल ही नहीं होगा, लेकिन चांसेस बहुत ही कम हो जाते हैं। अगर तुम उतने बड़े रिस्क टेकर हो, मोस्ट welcome, तुम वो रिस्क लो और अपनी लाइफ में स्ट्रगल करते करते वहां तक पहुंच जाओ, कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन अगर फोकस तुम्हारा CA है तो कभी कोई दूसरा फोकस नहीं होना चाहिए। तुम सोचो तुम 300 किलोमीटर प्रति घंटा की रफ्तार से गाड़ी भी चला लो और उसमें बैठे बैठे खाना भी खा लो तो वो पॉसिबल नहीं होता है। एंड जो CA करने वाली चीज होती है वो 300 किलोमीटर प्रति घंटा के हिसाब से गाड़ी चलाना होती है। ये तुम्हारा हद लेवल का फोकस मांगता है, ये चाहता है कि तुम बस उसी के साथ रहो। एंड यहीं पे CA foundation की सबसे बड़ी कमी निकल के आती है। जो ओवर कॉन्फिडेंस आता है ना कि CA foundation निकाल लिया भैया, अब तो इंटर भी निकलेगा, अब तो फाइनल भी निकलेगा, बिल्कुल निकलेगा। लेकिन जितनी शिद्दत तुमने CA foundation में दिखाई है ना, जितनी शिद्दत तुमने इवन ट्वेल्थ क्लास में दिखाई है, इलेवेंथ क्लास में दिखाई है, उसका सौ प्रतिशत ज्यादा तुम्हें दिखाना पड़ता है CA इंटर में डेडिकेशन, और उसका सौ प्रतिशत जो CA इंटर में तुमने दिखाया था उसका एडिशनल सौ परसेंट तुम्हें दिखाना पड़ता है CA final में। और अगर तुम सोचो नहीं भैया ये सब बोलने की बातें, ऐसा थोड़ा ना होता है, जनरल लाइफ चलते चलते एक आम लाइफ जीते जीते भी CA निकाल लिया जाता है, तो बेटा सही बताऊं तो वो वीडियो के लिए बहुत अच्छा बनाने के लिए, yes you can you know spare eight hours a day in your basic life to study for CA, बाकी करो सोलह घंटे अठारह घंटे एंजॉय, तुम्हारा CA आराम से निकल जाएगा। ये वो बता रहे हैं जो पहले से बहुत ही ब्रिलियंट माइंड के रहे हैं, और वो कितने होते हैं हमारे भारत में? Zero point zero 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 one percent. ये वो लोग बात कर रहे हैं तुमसे। अगर तुम अपने आप को इनमें काउंट करते हो तो स्वागत है तुम्हारा, बिल्कुल निकलेगा। तो CA foundation इसलिए मिथ बनता जाता है। जितने भी बच्चे CA करते हैं या CA करने के लिए शुरुआत करते हैं, CA foundation निकालने के बाद क्यों उनका इंटर नहीं निकलता, फर्स्ट अटेम्प्ट नहीं निकलता, सेकंड अटेम्प्ट नहीं निकलता, बोथ ग्रुप देते नहीं निकलता, सिंगल ग्रुप देते नहीं निकलता, ये प्रॉब्लम क्यों आती है? सारी प्रॉब्लम यहां से शुरू हो रही है। अच्छा भैया, तो आप ये कह रहे हो कि नेगेटिव हो जाओ फिर तो नहीं, there is a very thin line. हमारे भारत में या हमारे एजुकेशन सिस्टम में हम जो एक प्रॉब्लम सबसे बड़ी देखते हैं, we always talk about extremes.
अगर मैं बोल रहा हूं कोई चीज समझा रहा हूं कि बेटा ये नहीं होना है, अच्छा भैया तो नेगेटिव हो जाए, अच्छा नेगेटिव नहीं होना तो पॉजिटिव हो जाए, नहीं, इसके बीच में भी ना बहुत सारी चीजें होती हैं जो तुम्हें ध्यान में रखना जरूरी है। आज तुम्हारा भाई वही तुम्हें समझाने आया है। हमेशा लाइफ को लेके जब भी risk low, because doing CA is a very big risk. तुम अपनी लाइफ का पांच साल लगाने वाले हो, और वो भी वो प्रीमियम टाइम या बोलते प्राइम टाइम जिसे बोलते हैं, जो तुम्हारी किस्मत को बना या बिगाड़ सकता है, तुम्हारे करियर को बना या बिगाड़ सकता है, वो प्राइम टाइम की बात कर रहे हैं हम। तो अगर ये पांच साल तुम लगाने वाले हो तो लाइफ का सबसे बड़ा गैम्बल करने वाले हो, सबसे बड़ा रिस्क लेने वाले हो। और उसमें अगर कोई तुम्हें समझाए नहीं ना इन दो के बीच का, आइदर बी वेरी पॉजिटिव और वेरी नेगेटिव, अगर इसके बीच का तुम्हें आइडिया नहीं दे कि यहां पे तुम्हें रहना है, तो तुम कभी CA नहीं निकाल पाओगे। ये आज मैं तुम्हें लिख के दे दे रहा हूं। और हां, कॉन्फिडेंस और you know बड़ी बड़ी बातें बहुत अच्छी लगती हैं जब तक तुमने CA नहीं किया हुआ है। जिस दिन CA करना चालू करोगे, जिस दिन इंटर तुम्हारा नहीं निकलेगा, जिस दिन कमर टूटेगी, उस दिन समझ में आएगा कि इस वीडियो की वैल्यू क्या थी या भैया मेरे मेरे को क्या समझाना चाह रहे थे। तो इसलिए मैं कह रहा हूं कि पूरी चीजें ध्यान से सुनो। तो अगर तुम्हें लगता है कि तुम्हारा CA foundation क्लियर हो गया है, बहुत ही बढ़िया तरीके से क्लियर हुआ है, फ्लाइंग कलर्स के साथ तुमने CA foundation क्लियर किया है, तब भी तुम्हारे 98% चांसेस है कि इंटर नहीं निकलेगा। ये आज मैं तुम्हें फैक्ट बता रहा हूं। क्यों? क्योंकि एक बार जब दो दो बोलते ना पॉजिटिव पॉजिटिव दो आ गए, तो हाँ कहने को पॉजिटिव ही आता है, लेकिन बेटा ये साइंस नहीं है, यहां से नेगेटिविटी चालू होती है तुम्हारी लाइफ में। क्योंकि तुमने CA foundation दो बार निकाला, तुम समझ रहे हो तुम्हारे लिए कितनी बार, दो बार निकाला है CA foundation. क्यों बोल रहा हूं, ट्वेल्थ भी वैसे का वैसे ही होता है। तो ट्वेल्थ में बहुत अच्छे रिजल्ट बनाए थे तुमने, CA foundation तुमने बहुत अच्छे से निकाल लिया है, तो अब तुम्हारा इंटर के लिए कॉन्फिडेंस जबरदस्त लेवल का है। और वही मैं कह रहा हूं कि वही गलती होती है। तुम्हें सिंपल एक अपने दिमाग में बात बिठानी है कि भैया ने बोला है कि यार अब थोड़ा रिस्क लेना है तो फूंक फूंक के कदम रखना पड़ेगा, तो वो करना पड़ेगा। अदरवाइज यहां से तुम्हारा फाइनल का ग्राफ यहां आएगा। फाउंडेशन से चालू किया तुमने पीक लेवल पे, इंटर नहीं निकला यहां आए, दूसरा अटेम्प्ट दिया यहां आए, तीसरा अटेम्प्ट दिया नहीं निकला यहां आए, और चौथा अटेम्प्ट निकल गया। अब तुम इतना बड़ा थोड़ी ना बढ़ोगे। अगर तुम्हें लगता है कि तुम इतना बड़ा बढ़, नहीं, अगर तुम्हारा सेकंड या थर्ड अटेम्प्ट में CA इंटर निकला ना बेटा, तो तुम कभी उस तरीके से नहीं सोच पाओगे जैसा तुम बारहवीं या फाउंडेशन निकालने के बाद सोचते थे। जहां तुम्हारे ये दो अटेम्प्ट CA इंटर के गए या एक अटेम्प्ट भी तुम्हारा नहीं निकला, तुम्हें लाइफ लाइफ सिखा देती है, जिंदगी जिंदगी जीना सिखा देती है कि हम्बल रहना, अपने आप को अंडरडॉग समझना, हर चीज को, हर रिस्क को पॉजिटिव नेगेटिव्स में तोलना कितना जरूरी हो जाता है, ये लाइफ सिखा देगी। क्योंकि जब तक लाइफ में कुछ अचीव नहीं किया ना तुमने, तुम्हारा घमंड एकदम ऊपर रहता है कि मेरे से बड़ा कोई थोड़ा ना है, ये बोल रहा है CA नहीं निकलेगा, मैं निकाल के दिखाऊंगा, तुम कभी नहीं निकाल पाओगे। अगर तुम किसी और के लिए कर रहे हो ना, ये तो कुछ नहीं कर सकता भैया मेरे से, तो ये लोग ये बोलते थे कि लाइफ में कुछ नहीं कर पाएगा और देखो मैं CA बन के दिखाऊंगा, कभी नहीं निकलेगा तुम्हारा CA. क्योंकि तुम CA पैशन से नहीं कर रहे हो, किसी से बदला लेने के लिए कर रहे हो। वो बोलते हैं ना एंगर, वो किसी ज्वलंत मुद्दा तुम्हारे सामने आ गया कि इसने कैसे बोल दिया मैं CA, कभी नहीं निकलेगा।
तो जो CA की लाइफ है ना, जितना तुम्हें एक नौकरी सिखा सकती है उससे कई गुना ज्यादा ना ये पढ़ाई में CA की जर्नी तुम्हें सिखा के जाती है। कि अगर तुम CA foundation के लिए यहां पे जो तुम्हारा पीक लेवल का जोश था, यहां पे जो तुम आठ घंटा पढ़ाई किया करते थे, आठ घंटे, यहां तुम्हारे लिए इंटर में चौबीस घंटे कम पड़ेंगे। भैया यार कोचिंग में तो बहुत बिठाया जाता है, मैं एक कोचिंग का नाम लेता हूं, चलो ठीक है, एक कोचिंग है विद्योदय। ये विद्योदय कोचिंग इंदौर में है। मैं कुछ लोगों से बहुत अच्छे रिश्ते बना के रखता हूं, यही समझा रहा हूं जो मैंने लिखा है ना, मैं यही समझाने वाला हूं। विद्योदय इंदौर में एक वो कोचिंग है जो तुम्हें पाल पोस के बड़ा करती है पूरे CA की जर्नी में तुम्हारे। तो CA foundation के काफी सारे बच्चे, यानी मेरे जो स्टूडेंट्स निकले हुए पास आउट हैं, उनने पूछा कि भैया किस में पढ़ लूं मैं? मैंने कहा जाओ विद्योदय में पढ़ लूं। अब ये कोई प्रमोशन नहीं है ना, मैंने इनसे पूछा कभी, ना इनसे कोई बात की है मैंने, मैं तो एक जनरल बात बता रहा हूं, तुम्हें पता चलेगा क्या हुआ था सीन। तो मेरे ही पास आउट बच्चे जो मेरे से लाइव क्लासेस पढ़ के निकले हैं, बढ़िया आठ आठ नौ नौ घंटे पढ़ने वाले बच्चे, अब ये विद्योदय में आ गए मेरे कहने पे कि भैया ठीक है आपने बोला है विद्योदय तो हम विद्योदय में जाके पढ़ लेंगे, क्योंकि तुम तो नहीं हो ना कि भैया तुम मुंबई में बैठे तुम इंदौर में आके पढ़ोगे, ऐसा तो है नहीं। तो मैं तुम्हें इसलिए जनरल एग्जाम्पल दे रहा हूं कि भाई तुम्हारे दिमाग में वो बात घुसे। CA foundation के लिए, CA foundation क्लियर करके जब वो इंदौर पहुंचे CA इंटर करने के लिए, तो, तो इनके दिमाग घूम गए। तो मैं एक दिन गया, क्योंकि मेरे ही बच्चे पढ़ रहे हैं, तो भोपाल से इंदौर बहुत पास है, मैं चला गया। मैंने कहा चलो इनसे एक बार पूछूं तो कि कैसा चल रहा है। यार भैया विद्योदय बहुत खराब है। अब मेरा दिमाग खराब हो गया कि मैंने बच्चों के भविष्य के साथ तो नहीं खेल दिया। मैंने कहा विद्योदय में इनको मैंने एडमिशन का बोला है, तो मैंने कहा हो गया, लगता है फैकल्टी अच्छे से नहीं पढ़ा रही, बस वो पैसे वैसे वाली बात है जो तुम लोग करते रहते हो ना कमेंट सेक्शन में, वो वाली बात है। तो मैंने पूछा बेटा हुआ क्या? यार भैया यहीं पे ये लोग आठ आठ घंटे दस दस घंटे पढ़ाते हैं, बारह बारह घंटे पढ़ाते हैं, सुबह से शाम हो जाती है पढ़ाते रहते हैं, कई बार तो रात के नौ नौ दस दस बजे छोड़ते हैं, सुबह आठ आठ बजे बुला के। भैया ऐसे कैसे होगा, सेल्फ स्टडी के लिए टाइम ही नहीं मिलता। तब मुझे समझ में आया कि प्रॉब्लम कहां आ जाती है। प्रॉब्लम ये आ जाती है, वही बोला ना वो पीक वाला, हमें तो स्टडी के बारे में ये पता था कि पढ़ाई ऐसे होती है, हम सेल्फ स्टडी से CA निकाल सकते हैं, CA foundation निकाला है हमने, तो हमारा जो वो बोलते हैं ना घमंड जिसे बोलते हैं, ईगोइस्टिक पर्सनालिटी जो बना लेते हैं, हम करेंगे ना सेल्फ स्टडी, उससे निकलता है। ये सर लोग क्या पढ़ा लेंगे हमें, वो CA पास है सर लोग सारे, लेकिन वो क्या पढ़ा लेंगे हमें, हमें मालूम है सेल्फ स्टडी से निकलता है CA. तो अगर सेल्फ स्टडी नहीं करेंगे तो CA कैसे निकलेगा, कभी नहीं निकलेगा। Because यही तो CA foundation के बाद का सबसे बड़ा रियलाइजेशन होता है that more than study guidance is needed, more than study consistency is needed. क्योंकि ये गाइडेंस और कंसिस्टेंसी है तो ये सारी चीजें मिलकर तो वैसे ही तुम्हें पढ़ा देंगी। इसलिए मैंने ये एग्जांपल दिया तुम्हें विद्योदय का कि भाई विद्योदय एजुकेशन में अगर तुम्हें बिठा के पाल पोस रहे, पढ़ा रहे बारह बारह घंटे, तो तुम फायदे में हो। और कोई भी कोचिंग पढ़ा रही हो इंडिया की यार, उससे फर्क नहीं पड़ता। मैं तो तुम्हें एग्जांपल दे रहा था जिनको मैं जानता हूं कि ये सबसे बड़ा पैराडाइम शिफ्ट होता है जो बच्चा अपने दिमाग में प्रोसेस नहीं कर पाता है। उसके दिमाग में ये चलने लगता है कि अगर बारह बारह घंटे अगर मैं कोचिंग में बैठा रहूंगा तो सेल्फ स्टडी क्या होगी, जबकि उसको यह समझ में आ जाना चाहिए कि अगर तुम CA इंटर में एंटर हो चुके हो तो there is no concept like self study और नो कॉन्सेप्ट लाइक कोचिंग। वो CA foundation में आके खत्म हो गया।
उसके बाद पढ़ाई इज पढ़ाई। तुम घर पे बैठ के कर सकते हो, घर पे बैठ के करो, तुम कोचिंग में बैठ के करो, that is also known as पढ़ाई। There is no self study और सेल्फ टाइम और इंडिविजुअल टाइम, बिकॉज ऐसे नहीं निकलता है CA. और यही चीज जो लोग नहीं समझ पाते हैं उन्हीं लोगों का CA इंटर में ग्राफ नीचे गिरने लगता है। ना अगर फिर वही एक्सट्रीम वाली बात आ गई, अच्छा भैया तो क्या 24 घंटे कोचिंग में बैठे रहे, एक्सट्रीम आ गया ना, या तो कोचिंग ना जाए भैया आप कह रहे हो, या तो 24 घंटे कोचिंग में बैठे रहे। नहीं, अपना माइंडसेट बदलो। अगर तुम्हारे पास ये वैल्यू है कि तुम CA कर रहे हो और कोई तुम्हें गाइड कर रहा है, उसके बाद अगर तुम ये बोलो कि यार 12 घंटे ये क्यों बिठा के रखते हैं, वो गलत है। अगर वो 12 घंटे बिठा के रख रहे हैं तो तुम्हारे पास इतना पेशेंस लेवल होना चाहिए कि तुम घर जाके भी पढ़ाई कर सको, भले ही 4 घंटे दो लेकिन पढ़ाई कर सको। तो 16 घंटे पढ़ाई करे करना पड़ती है। तुम्हें क्या लगता है CA इंटर ऐसी हलू, हलवा थोड़ना है जो तुम ऐसे निकाल लोगे? क्योंकि जनरली ये डाउट वही मैंने बोला ना, जो CA इंटर क्लियर कर चुका है वो तुम्हारे जैसी बातें नहीं करेगा जिसने कभी CA इंटर क्लियर नहीं किया है। CA इंटर वाला बहुत हम्बल हो जाएगा, भैया सही बोल रहे हो आप, ऐसे ही निकाला जाता है। CA final वाला तो और पांव में गिर जाएगा, बोलेगा भैया यही तो मिस कर रहे थे हम कि कोई बता दे एक बार आके पब्लिक प्लेटफॉर्म पे। लेकिन जिसने नहीं किया, फाउंडेशन जो निकाल के बैठा और जो CA इंटर की पढ़ाई कर रहा है वो क्या बोलेगा, no no no, self study matter, we need self study. 12 घंटे कोचिंग में कौन बैठता है बेटा? वो बैठते हैं जिनको क्लियर करना है और जो क्लियर कर चुके हैं उन्होंने ऐसे ही पढ़ाई करके किया है। तो मेरा कहना यह है, और आलतू फालतू के बातों में मत आना, जो मोटिवेशनल बातें ये कर देते हैं, ये रियलिटी वाली बातें चल रही हैं, मैं यहाँ पे कोई मोटिवेशनल बात नहीं कर रहा, तो मैं रियलिटी चेक दे रहा हूं कि CA foundation में आके ओवर कॉन्फिडेंट मत हो जाना कि इंटर तो निकल जाएगा। नहीं, अगर ये चीजों में तुमने अपना माइंडसेट चेंज नहीं किया तो CA इंटर कभी क्लियर नहीं होना, तुम 12 अटेम्प्ट दे लो। तो कृपया करके ये बात समझो, 12 तो दे ही नहीं पाओगे बट ठीक है, कि एक दिमाग अगर तुम्हें बनाना है तो वो ये बनाना है, there is no concept like self study, there is just one concept which is study, और वो तुम्हारे ऊपर है कि तुम कैसे करोगे। दूसरी चीज, हाँ तुम्हारा दिन भर अगर कोई एक अच्छी कोचिंग पढ़ाती है, अच्छी जगह जाके पढ़ते हो, तो तुम्हारा दिन भर वहां निकलेगा, बिकॉज उस कोचिंग का नाम बनता बिगड़ता इससे है कि तुम CA इंटर क्लियर करोगे या नहीं। CA foundation से किसी को कोई लेना देना नहीं होता, तुमने CA foundation कहीं से भी पढ़ा हो कोई फर्क नहीं पड़ता। एक्चुअल किसी भी कोचिंग का नाम बनता बिगड़ता है CA इंटर से, इसलिए CA इंटर में इतनी मेहनत की जाती है कि तुम्हें बारह-बारह पंद्रह-पंद्रह घंटे बिठाया जाता है कि भाई बैठो हमारे साथ पढ़ाई करो, हमें मेक श्योर करो कि तुम पढ़ाई कर रहे हो। और अगर तुम्हें उसमें प्रॉब्लम होना चालू हो गई है कि ये क्यों पंद्रह-पंद्रह घंटे बिठा के पढ़ाते हैं, तो तुम्हारा CA इंटर नहीं निकलना, तुम CA नहीं बन सकते, क्योंकि तुमसे वो हार्डशिप नहीं हो सकती है। जहां तुमने टर्म यूज कर दिया अगर मैं 15 घंटे यहां पढ़ूंगा तो सेल्फ स्टडी कब करूंगा, तो तुम वो कंफर्ट जोन वाली बात कर रहे हो कि मेरे को खुद को टाइम चाहिए, तो खुद का टाइम CA में कभी नहीं मिलना है। या तो तुम गोल की तरफ फोकस रहो, कोई भी गोल हो लाइफ में, CA कर रहे हो कोई और कर रहे हो, तुम्हारे लिए सेल्फ टाइम कभी नहीं मिलेगा, सिर्फ एक चीज के लिए टाइम मिलेगा और वो है पढ़ाई। तो तुम जितने अच्छे से करोगे उतने अच्छे तुम्हारे रिजल्ट आएंगे। और CA final तक आते आते बेटा तुम इतने हम्बल हो जाओगे तो तुम्हें समझ में आ जाएगा कि नथिंग मैटर्स, सिर्फ एक चीज, मैं और मेरी पढ़ाई, जो मैंने समझाया ना इंटर में, जो तुम अभी, अ, स्ट्रगल करोगे मेरी बातें सुनने में और 10 चीजें, और फाइनल में आते आते वो चीज बहुत क्रिस्टल क्लियर हो जाएगी। इसलिए CA final का रिजल्ट और कम आता है और कम लोग पास करते हैं।
क्योंकि जो नहीं समझ पाता CA इंटर की वो स्ट्रगल से इतना परेशान हो जाता है तो वो वहां से वापस कर देता है, एग्जिट कर देता है वो वहां से, वो उससे आगे जाना ही नहीं चाहता है। तो ये पूरा वीडियो क्यों बनाया भैया आपने, क्या बताना चाह रहे हो कि हम नहीं करें CA? नहीं करो, लेकिन एक माइंडसेट के साथ करो कि अगर कोई अच्छी कोचिंग में पढ़ोगे, अगर किसी बड़ी कोचिंग में पढ़ोगे तो अच्छी कोचिंग तुम्हें ज्यादा घंटे डिमांड करेगी, क्योंकि सिर्फ तुम्हारा ही नाम नहीं बनेगा बिगड़ेगा, तुम्हारा करियर नहीं बनेगा बिगड़ेगा, वो कोचिंग का भी जुड़ा हुआ है, इरिस्पेक्टिव जहां पे भी जाते हो। दूसरी चीज, अगर तुम फाउंडेशन और ट्वेल्थ का माइंडसेट लेके CA इंटर करना चालू करोगे तुम्हारा CA इंटर कभी क्लियर नहीं होगा। अगर तुम्हें लगता है छह आठ घंटे करके CA इंटर निकलता है, तो अगेन मैंने तुम्हें बता दिया वो किसका दिमाग होता है, वो zero point zero zero one percent वाले होते हैं जो यही चाहते हैं कि तुम लोग कभी ना निकालो ताकि भारत में CA कंपैरेटिवली कम ही रहे, क्योंकि तुम लोग तो किसी की बात में आ जाते हो कि भैया six hours study CA clear नहीं होता कभी। ये फालतू की बातें, ये मोटिवेशन के लिए रखे रहने दो कि आठ घंटे से CA बन जाते हैं। जो मेहनत करता है वो जानता है कि एक्चुअल मेहनत क्या होती है, और काफी लोग ऐसे ही चालाक होते हैं जो चाहते हैं कि तुम्हारा बुरा हो, तो वो क्या करेंगे, तुमसे झूठ बोल देंगे। तो कृपया करके इस वीडियो को सेव कर लो, जितने दोस्तों से शेयर करना है शेयर कर देना, मुझे अच्छा लगेगा। CA foundation बहुत अच्छे से करो, बहुत अच्छे से पढ़ाई करो, बहुत अच्छे से क्लियर करो, लेकिन उसके बाद माइंडसेट में एक पैराडाइम शिफ्ट लेके आओ और एक्सट्रीम्स में बात करना बंद करो कि या तो ये या तो ये, नहीं, बीच का रास्ता निकालना चालू करो कि वो बीच का रास्ता क्या होता है। और ये जो तुमने, अ, you know, ये सोशल मीडिया की लाइफ में जो तुमने नए नए टर्म सीख लिए, सेल्फ स्टडी, सेल्फ टाइम और पता नहीं क्या क्या, उन सबको हटाओ साइड साइड में। CA एक ट्रेडिशनल कोर्स है और वो ट्रेडिशनल मेहनत मांगता है, तुमसे हो पाए तो करो, नहीं हो पाए और CA foundation का जोश तुम्हें बहुत अच्छा लगता है तो वैसे भी कभी नहीं निकलना। धन्यवाद।